हाय, चलिए आज एक यूनिक रेसिपी बनाते हैं। तो आज मैंने बनाया है kaju gathiya की सब्जी। ऐसा अतरंगी कॉम्बिनेशन आपको सिर्फ गुजरात में ही देखने को मिलेगा, लेकिन यकीन मानिए ये सब्जी स्वाद में एकदम बढ़िया बनेगी। तो आप भी अपने घर पे ज़रूर ट्राई करना। तो इस सब्जी को बनाने के लिए सबसे पहले एक ब्लेंडिंग जार में लेना है एक प्याज, दो टमाटर, एक Green Chilli और छोटा सा टुकड़ा अदरक का। अगर आप लहसुन खाना पसंद करते हैं तो यहाँ पे तीन चार कली लहसुन की भी ऐड कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को अच्छे से ब्लेंड कर लेना है और एक फाइन पेस्ट बना के तैयार करना है। तो लीजिए, हमारी टोमेटो प्याज की पेस्ट बनके तैयार हो चुकी है। अब आगे की प्रोसेस में एक बर्तन में थोड़ा सा तेल गरम करना है। तेल गरम हो जाए उसके बाद ऐड करना है जीरा और कुछ खड़े मसाले। खड़े मसालों में मैंने लिया है एक स्टार, एक काली इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी का, तीन लौंग और एक तेज पत्ता। उसके बाद हमने ऐड करना है प्याज टमाटर की पेस्ट। अब प्याज टमाटर की पेस्ट को अच्छे से मिला लीजिए। उसके बाद इसे कवर करके तीन चार मिनट तक कुक होने दीजिए। तब तक हम एक मसाला पेस्ट बना के तैयार करते हैं। तो उसके लिए एक बोल में लेना है धनिया जीरा पाउडर, उसके बाद लेना है थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी हींग, Red Chilli Powder और एकदम थोड़ा सा Garam Masala. Garam Masala ऑप्शनल है, इसे आप स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद अच्छा सा रेड कलर लाने के लिए मैंने यहाँ पे ऐड किया है Kashmiri Red Chilli Powder. और अंत में सब्जी को थिकनेस देने के लिए थोड़ा सा बेसन ऐड करना है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। एक फाइन पेस्ट बना के तैयार करना है, गुठलियाँ ना रहे इस बात का ध्यान रखना है। तो लीजिए, हमारी मसाला पेस्ट बन के भी तैयार हो चुकी है। अब इसे सब्जी के अंदर ऐड कर देते हैं। तो सब्जी में मैंने यहाँ पे मसाला पेस्ट ऐड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे हमें ऐड करना है अपनी हेल्थ अनुसार नमक। और सब्जी को क्रीमी टेक्सचर देने के लिए एक चम्मच जितनी मैंने यहाँ पे होममेड मलाई ऐड की है। होममेड मलाई की जगह पे आप फ्रेश क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है और ग्रेवी को कवर करके सात आठ मिनट तक पका लेना है। फ्लेम को लो मीडियम रखना है और ग्रेवी कम्प्लीटली कुक नहीं हो जाती या फिर ग्रेवी में से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता तब तक हमें सब्जी को पका लेना है। बीच बीच में चेक करते रहिए ताकि ग्रेवी तले पे चिपके नहीं। अब सात आठ मिनट बाद चेक करते हैं, ऑयल सेपरेट हो चुका है। तो अब अपनी ज़रूरत के हिसाब से गर्म पानी ऐड करना है। आप ग्रेवी को कितना पतला या गाढ़ा रखना चाहते हैं उस हिसाब से आपको गर्म पानी ऐड करना है। उसके बाद ऐड करना है काजू। काजू को आप घी में रोस्ट करके भी ऐड कर सकते हैं या फिर मेरी तरह सीधा ही ऐड कर देना है। अब फिर से कवर करके 10 मिनट तक सब्जी को पका लेना है या फिर जब तक हमारे काजू कुक नहीं हो जाते तब तक सब्जी को पका लेना है। गैस की फ्लेम लो मीडियम रखनी है और बीच बीच में चेक करते रहना है।
अब 10-12 मिनट बाद चेक करते हैं, काजू तो कम्प्लीटली कुक हो चुके हैं, तो अब गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं। तो फाइनली ऐड करते हैं भावनगरी सॉफ्ट गांठिया। अगर आपके पास गांठिया नहीं है तो उसकी जगह पे आप रतलामी सेव या बेसन भुजिया भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद ऐड करना है कसूरी मेथी। तो फाइनली हमारी kaju gathiya की सब्जी बनके तैयार हो चुकी है। तो अब बारी है इसे सर्व करने की। इसे आप रोटी, पराठा, नान, भाखरी या बाजरी के रोटला के साथ सर्व कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सिर्फ एक बात का खास ध्यान रखना है, जब आप सब्जी को सर्व करें या फिर जब आपको सब्जी खानी हो तभी आप गांठिया ऐड करें, क्योंकि पहले से गांठिया ऐड कर देने से गांठिया की वजह से सब्जी बहुत गाढ़ी हो जाती है। इसलिए गांठिया सर्व करने के टाइम पे ही ऐड करें और ग्रेवी की मात्रा ज़्यादा रखें। पतली ग्रेवी बनाइए क्योंकि गांठिया बहुत जल्दी और बहुत ज़्यादा मॉइस्चर ऑब्जर्व कर लेता है। बस इस एक बात का ध्यान रखना है। तो आप भी अपने घर पे kaju gathiya की सब्जी बनाइए, खाइए और एंजॉय कीजिए। और मेरा आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।